दोस्तों नमस्कार, बात करेंगे हम एक कॉलम यानी जो एक पिलर हम खड़ा करते हैं तो उसको बनवाने में, उसको ढलाई करवाने में अपना कितना खर्चा आता है। उसमें दोस्तों हम जानेंगे कि अपना कितना स्टील यानी कि सरिया लगता है, कितना सेंट यानी कि बालू रेत लगता है, कितना एग्रीगेट यानी कि गिट्टी लगता है, कितना सीमेंट लगता है। दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ फुल डिटेल में कि आप अच्छी तरह से समझ पाएंगे। आपको पूरा वीडियो देखना है, बिल्कुल ध्यान से देखना है, हर बात मैं आपके लिए क्लियर करने वाला हूँ। ये वीडियो देखने के बाद आपके मन में कोई डाउट नहीं रहेगा, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। तो आपको दोस्तों वीडियो पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप आपको नहीं करना है। तो जैसा कि दोस्तों अगर हम अपना एक कॉलम खड़ा करते हैं तो इस प्रकार से हम अपना कॉलम खड़ा करते हैं, जिसमें दोस्तों इस प्रकार का हम बेस बनाते हैं नीचे जाली सहित, और इस प्रकार से दोस्तों अपना कॉलम खड़ा करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों अगर ज़मीन के अंदर से लेके अपने मकान की हाइट तक अगर हम अपना कॉलम की जो लेंथ यानी लंबाई समझ सकते हैं, लगभग दोस्तों इसका लेंथ यानी लंबाई हम 18 फीट समझ सकते हैं। दूसरा दोस्तों जब हम अपना कॉलम खड़ा करते हैं तो एक एक फीट दोस्तों इस प्रकार से इसको सरिया मोड़ते हैं ताकि इसकी पकड़ बनी रहे। और दोस्तों एक फीट दोस्तों अपने भराई होने के बाद एक फीट दोस्तों हम एक्स्ट्रा सरिया ऊपर रखते हैं, जिससे कि अगला काम होने के बाद इसमें अपना ओवरलैपिंग का काम हो जाए। उस कंडीशन में दोस्तों एक फीट नीचे का ऐड करेंगे, एक फीट ऊपर का ऐड करेंगे, टोटल बनेगा दोस्तों अपने 20 फीट। टोटल दोस्तों 20 फीट अपने स्टील की आवश्यकता पड़ने वाली है, यहाँ से लेके यहाँ तक टोटल फुल फुली अपने कॉलम के लिए, ठीक है। इस प्रकार से जैसे कि हम देख रहे हैं देख रहे हैं इसकी लेंथ बन गई है स्टील स्टील की 20 फीट। अब दोस्तों जैसे कि हम अपना एक जो सरिया आता है उसकी लंबाई आती है दोस्तों 40 फीट। इस कंडीशन में दोस्तों हम समझ सकते हैं कि जो अपना कॉलम हो या फिर बीम हो, यानी कि पिलर हम जब खड़ा करते हैं तो उसमें दोस्तों हम छः नग सरिया लगाते हैं। तो इस स्थिति में दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि 20 फीट का अपना एक सरिये की आवश्यकता पड़ने वाली है और छः नग हम लगा रहे हैं। तो इस कंडीशन में दोस्तों एक जो सरिया आता है वो आता है 40 फीट का, ठीक है। और दोस्तों 20 फीट के हिसाब से और छः नग सरिया अपने चाहिए तो हम समझ सकते हैं कि लगभग तीन नग सरिया अपना लगेगा दोस्तों 40-40 फीट का, ठीक है। 20 फीट का एक चाहिए, तीन नग लग रहे हैं तो तीन का हम आधा कर देते हैं, 40-40 फीट का आ रहा है तीन, तो इसका हम आधा करते हैं तो लगभग अपना 60 फीट हो जाता है। यानी कि दोस्तों छः नग लग रहे हैं, 20 फीट का चाहिए तो छः दूनी एक सौ बीस फीट अपना ये हो जाता है। और 40 फीट का दोस्तों अपना एक सरिया आ रहा है तो 40 यहाँ डिवाइड करेंगे तो लगभग दोस्तों तीन नग सरिया अपना लगेगा। अब दोस्तों जब हम अपना ये जो नीचे का जो जाली का अगर कार्य करवाते हैं, जाली जब हम बनवाते हैं तो वो इसकी जो लंबाई चौड़ाई होती है वो तीन बाय तीन की हम रखते हैं, जिसमें दोस्तों छः सरिये इस प्रकार से लगाए जाते हैं और छः सरिये इस प्रकार से लगाए जाते हैं, यानी कि दोस्तों छः और छः बारह सरिये हम लगाते हैं। अब दोस्तों जैसे कि बारह सरिये हम लगा रहे हैं और जिसकी लंबाई रख रहे हैं तीन फीट, लगभग दोस्तों अपना गुणा करेंगे तो छत्तीस फीट आ रहा है। और सही अपना सरिया जो आता है दोस्तों वो आता है चालीस फीट का। तो हम समझ सकते हैं दोस्तों कि एक नग सरिया अपना नीचे जाली जाली का हो जाता है, ठीक है। तो तीन नग दोस्तों अपना लग रहा है यहाँ से लेके पूरे अपने अट्ठारह यानी बीस फीट तक तीन नग सरिया लग रहा है और एक सरिया दोस्तों अपना लग रहा है इसका जाली का। तो टोटल दोस्तों अपने लग रहे हैं चार नग सरिये लग रहे हैं, ठीक है दोस्तों। इसका मैं बता रहा हूँ बारह एम एम का, यदि आप दस एम का भी लगाना चाहते हैं तो कोई इशू नहीं है, मैं नक्शे बता रहा हूँ ताकि आपको सुविधा हो समझने में, आप चाहे जो लगा सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख रहे पा रहे हैं कि इसमें अपने जो इस प्रकार की जो रिंग लगाते हैं, हमने इसको जैसे बंगड़ी बोलते हैं, तो उसका जो साइज़ आता है, अगर हम आठ बारह का, आठ जो आठ बारह का जो कॉलम होता है उसकी अगर हम बात करते हैं तो उसके लिए दोस्तों रिंग की जो साइज़ हम रखते हैं छः दस की रखते हैं। और लगभग दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक जो अट्ठारह फीट अपना आ रहा है उसमें जो अपनी दोस्तों रिंग की आवश्यकता पड़ती है, लगभग हम समझ सकते हैं कि आठ आठ इंच पर अगर देने की बात करते हैं, जैसे कि आठ इंच यहाँ से लेके आठ आठ इंच पर अगर हम इसका डिस्टेंस रखते हैं तो इस स्थिति में दोस्तों हम समझ सकते हैं कि लगभग पच्चीस नग रिंग अपना लगता है। और एक जब हम रिंग बनाते हैं तो एक रिंग को बनाने में लगभग अपना चौंतीस इंच है उसका स्टील की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों यदि हम पच्चीस का यहाँ गुणा करते हैं तो टोटल दोस्तों हमारे आठ सौ पचास इंच स्टील की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। और दोस्तों यदि हम इसको फीट में कन्वर्ट करते हैं, यानी कि बारह से डिवाइड करते हैं, तो फीट में कन्वर्ट करने के बाद दोस्तों लगभग हम समझ सकते हैं कि सत्तर फीट अपने स्टील की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। और दोस्तों जैसा कि अगर हम बात करते हैं सत्तर फीट अपना स्टील लग रहा है, जो कि दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ आठ एम एम का, ठीक है। अब दोस्तों देख लेते हैं कि लगभग अपना कितना वेट हो जाता है। तो वेट की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो एक फीट जब हमारा सरिया हम लगाते हैं, एक फीट दोस्तों हम सरिया लगाते हैं, एक फीट में जो अपना वेट आता है दोस्तों वह आता है आठ इन आठ एम की अगर हम बात करते हैं तो एक फीट में अपना जो वेट आता है दोस्तों एक सौ पच्चीस ग्राम दोस्तों आता है, ठीक है, सवा सौ ग्राम इस प्रकार से समझ सकते हैं। गुणा करेंगे दोस्तों सत्तर का तो टोटल जो अपना कितना वेट आ रहा है आठ एम का, वह लगभग दोस्तों हम समझ सकते हैं कि आठ किलो और पचहत्तर, आठ किलो और पचहत्तर ग्राम लगभग आ रहा है। मतलब समझ सकते हैं कि नौ किलो ग्राम अपना वेट आ रहा है रिंग रिंग का। और दोस्तों जैसे कि हम देख पा रहे हैं अपना बारह एम का सरिया लग रहा है दोस्तों चार नग, जिसमें दोस्तों एक जो अपना सरिया आता है बारह एम का उसमें आता है दस किलो का वेट आता है, ठीक है। इस हिसाब से हम समझ सकते हैं कि चालीस किलोग्राम दोस्तों अपना इसमें बारह एम का सरिया लगेगा यहाँ से लेके पूरा अपना कंप्लीट करने में, ठीक है। अब दोस्तों जैसे कि चालीस किलो बारह एम का सरिया का वेट है और नौ किलो दोस्तों रिंग का है, तो समझ सकते हैं कि लगभग अपना स्टील स्टील का जो वेट आने वाला है उनपचास किलोग्राम दोस्तों अपना स्टील स्टील का वेट आने वाला है, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि इतने वर्क में अपना कितना खर्चा आ जाता है सैंड, सीमेंट और एग्रीगेट का और लेबर मिस्त्री का। दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसमें अपना जो जाली जाली का है इस प्रकार को हम ढकते हैं ढकते हैं तो इसको पैक करने के लिए जो अपने कंक्रीट की आवश्यकता पड़ती है उसमें दोस्तों अगर हम तगारी की बात करते हैं तो दस तगारी अपना इसमें सेंट लगता है दोस्तों। और इसमें जो अगर हम बात करते हैं अपना एग्रीगेट की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो दस तगारी समथिंग इसमें अपना एग्रीगेट यानी गिट्टी लगता है। और सीमेंट की अगर बात करते हैं तो हम समझ सकते हैं कि लगभग एक बैग सीमेंट अपना लगता है इतने वर्क में। सिर्फ इसकी जो तीन बाय तीन की फुटिंग हो रही है इसमें थोड़ा कम या फिर ज़्यादा हो सकता है, लेकिन हम समझ सकते हैं कि लगभग इतना अपना हो जाता है, ठीक है। तो इस स्थिति में दोस्तों जैसे कि अपना ये काम फुटिंग का हो गया है दस तगारी सेंट में और दस तगारी एग्रीगेट में और एक बैग सीमेंट में। अब दोस्तों जैसे कि हम देख पा रहे हैं यहाँ से लेके अपने मकान की हाइट तक जो कि हम इसका अट्ठारह फीट रख रहे हैं, इसकी जो फुटिंग अगर हम करते हैं तो उसके लिए दोस्तों हमारे बीस तगारी दोस्तों इसमें अपना सेंट यानी बॉल रेत लगता है और अट्ठारह तगारी लगभग हम समझ सकते हैं कि एग्रीगेट लगता है। सीमेंट की बात करते हैं लगभग दो बैग अपना सीमेंट लग जाता है, ठीक है। तो टोटल अगर हम जोड़ते हैं तो हम समझ सकते हैं लगभग तीस तगारी अपना इसमें सेंट लगता है यानी कि बालू रेत लगता है और अट्ठारह और दस यानी कि दोस्तों अट्ठाईस तगारी अपना एग्रीगेट यानी गिट्टी लगता है। सीमेंट की अगर बात करते हैं तो लगभग तीन बैग अपना सीमेंट इसमें लगता है। टोटल अगर हम जोड़ते हैं तो समझ सकते हैं जैसे कि तीस तगारी अपना सेंट लग रहा है, अट्ठाईस तगारी एग्रीगेट लग रहा है और तीन बैग सीमेंट लग रहा है। तो टोटल अगर इसका हम अगर कैलकुलेशन करते हैं कि कितने रुपए का लगभग ये आता है तो दोस्तों एक तगारी जो अपने मार्केट में मिलती है उसका रेट लगभग हम समझ सकते हैं सेंट का यानी बालू रेत का तीस रुपये पर तगारी के हिसाब से आता है। दोस्तों क्यूबिक फीट की अगर मैं जानकारी आपको बता दूं तो लगभग दोस्तों आपको तीस तगारी में लगभग पंद्रह क्यूबिक फीट आपको मेटल आता है। अट्ठाईस तगारी लगभग दोस्तों अपना इसमें गिट्टी आ रहा है तो हम समझ सकते हैं कि लगभग यही भी अपना तीस तगारी के समथिंग इसको मान सकते हैं, ठीक है। और ये दोस्तों एग्रीगेट यानी गिट्टी का जो रेट आता है तगारी के हिसाब से अगर हम करते हैं तो लगभग दोस्तों बीस रुपये पर तगारी के हिसाब से ये मिलता है। और सीमेंट की बात करते हैं तो चार सौ रुपये पर बैग के हिसाब से मिल रहा है। टोटल अगर हम जोड़ते हैं तो अपना सेंट सेंट यानी बालू रेत का जो खर्चा आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है नौ सौ रुपये का। और एग्रीगेट यानी गिट्टी की बात करते हैं तो छः सौ रुपये का सीमेंट का गिट्टी का खर्चा आ रहा है दोस्तों। और सीमेंट की बात करते हैं तो बारह सौ रुपये का सीमेंट बन रहा है। और दोस्तों इसमें अगर लेबर मिस्त्री ठेकेदार की अगर बात करते हैं तो ठेकेदार दोस्तों इसको फीट के हिसाब से लेते हैं, तो थोड़ा कम या फिर ज़्यादा हो सकता है, वेरी करता है कि आपके एरिया में क्या चल रहा है। तो लगभग दोस्तों हम इसको समझ सकते हैं कि टोटल जो अपना वर्क हो रहा है दोस्तों अपना जो वर्क हो रहा है तीन बाय तीन, तीन तरी नौ स्क्वायर फीट ये हो रहा है और अट्ठारह फीट अपना ये हो रहा है। टोटल अगर हम जोड़ते हैं तो लगभग अपना सत्ताईस स्क्वायर फीट का वर्क हो रहा है। और दोस्तों लेबर मिस्त्री की अगर हम बात करते हैं तो लेबर मिस्त्री जो ठेकेदार जो अपना आता है वो लगभग चार्ज लेते हैं दोस्तों सौ रुपये पर फीट के हिसाब से। गुणा करने पर दोस्तों इसमें अपना ठेकेदार मिस्त्री का खर्चा आता है सत्ताईस सौ रुपये का। एक बार दोस्तों आप फिर से क्लियर कर लीजिए कि सौ रुपये में दोस्तों हमारा जो खड्डा खोदते हैं उसका चार्ज रहता है, अपना कॉलम कास्ट करने का फुल चार्ज रहता है, इसमें अपना शटरिंग का वगैरह सब जो भी कार्य होता है सौ रुपये के अंतर्गत ही होता है। तो दोस्तों सत्ताईस फीट अपना वर्क हो रहा है, सौ रुपये पर फीट के हिसाब से ले रहे हैं। तो अपना एक कॉलम कास्ट करने में दोस्तों हमारे सत्ताईस सौ रुपये का खर्चा आएगा। सीमेंट का आएगा दोस्तों अपने बारह सौ रुपये का, एग्रीगेट गिट्टी का आएगा दोस्तों छः सौ रुपये का और अपना जो सेंट बालरेत आएगा दोस्तों उसका खर्च आएगा नौ सौ रुपये का। और दोस्तों देख लेते हैं स्टील का कितना खर्चा आएगा। तो चूँकि दोस्तों हमने पहले ही देख लिया है स्टील स्टील लग रहा है अपने उन पचास किलोग्राम इसका रेट है दोस्तों पैंसठ रुपये पर किलो के हिसाब से। गुणा करने पर दोस्तों हम समझ सकते हैं कि लगभग तीन हज़ार एक सौ पचासी रुपये का अपने स्टील स्टील का खर्चा आने वाला है। टोटल अगर हम जोड़ते हैं अपना कि टोटल कितना माल मसाला का खर्चा आ रहा है लेबर सहित स्टील सहित, तो टोटल खर्चा दोस्तों हमारे आठ हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये का शुद्ध खर्चा आने वाला है दोस्तों एक कॉलम को कास्ट करने में। वीडियो में अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक कर चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।